अभागा हूं, मेरे भाग्य में नहीं है। प्रबंध करने की बहुत बार चेष्टा करते हैं, नहीं हो पाता है, लेकिन भीतर नाद है, गौ भीतर प्राण प्रतिष्ठित है, भीतर गौ प्राण प्रतिष्ठित है, भले ही उस तक हम पहुंच ना पाते हों। ये वेदना है। इसका अर्थ ये नहीं है कि अगर मुझे गाय का दूध पीने के लिए नहीं मिल रहा मैं उसकी सारी गुणवत्ता को नकार दूं, नहीं। तरसते हैं हम लोग कि हे ईश्वर ऐसी परिस्थिति दे हमें कि हमें चाहे छोटी बिल्डिंग दे दे, लेकिन अगर गांव गाय का सानिध्य मिल जाए तो बहुत सुंदर हो जाए। गाय के दूध के साथ सबसे बड़ी बात सार और संस्कार। दूसरी बात, गाय के गोबर, मूत्र, दुग्ध आदि जिसे हम पंचगव्य के नाम से जानते हैं, उन पर तो अब बहुत सुंदर शोध स्थापित हो चुके हैं कि जितने भी ऐसे रोग हैं जिनसे जिनसे जीवाणुओं को विकसित किया जा सकता, ऐसे जीवाणु जो रोग का निदान करें, वो गाय के ही पंचगव्य में पूरित हैं, संभव है। दूसरी बात, एक और बहुत बात आती है, मुझे किसी ने बताया कानपुर में एक बहुत बड़ी गौशाला है। उस कानपुर की गौशाला में एक बहुत ही सुंदर प्रयास किया गया कि मनुष्य के हाथ पर आधे इंच की गाय के गोबर की लेयर लगाई उन्होंने, जो मैंने सुना है, मैंने देखा नहीं है। गाय के गोबर की आध इंच की लेयर लगा के और उसका एक्सरे लिया गया। एक्सरे बिल्कुल काला आया, उसमें एक्सरे में हड्डियां नहीं आई। और इस प्रयोग को फिर बाद में और स्थानों पर भी किया गया। उनका मत है, मैं नहीं जानता, उनका मत है कि निष्कर्ष निकलता है कि गाय के गोबर में वो क्षमता है कि वो रेडियो एक्टिविटी एब्जॉर्ब कर लेती है। फिर मुझे किसी ने यह भी बताया, किसी ने बताया, मैंने देखा नहीं है, कि नरोरा न्यूक्लियर प्लांट जो हमारे यहां उत्तर प्रदेश में है, नरोरा न्यूक्लियर प्लांट में वहां के वैज्ञानिकों ने एक विशेष फील्ड तैयार किया है जहां हर सप्ताह गाय के गोबर का लेप लगाया जाता है और उस पर वो सब पैदल चलते हैं, ताकि अगर कोई प्रकार किसी प्रकार की रेडियो एक्टिविटी आ गई है तो उसका विसर्जन हो जाए, वो निर्मूल हो जाए, वो शून्य हो जाए। ये बहुत बड़ा प्रयोग है जो उन लोगों ने वहां, मैंने सुना है, मैंने देखा नहीं, नरोरा प्लांट में हुआ है। रेडियो एक्टिविटी धीरे धीरे हमारे जनजीवन में सामान्य वस्तुएं जो प्रयोग होती हैं उनमें भी प्रविष्ट होती जा रही है। ज्यों ज्यों नैनो टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, रेडियो एक्टिविटी भी साथ साथ बढ़ रही है। रेडिएशन तो हमारे यहां पर मोबाइल फोन का नहीं है क्या? जितना ज्यादा रेडिएशन हमारे साथ मोबाइल फोन का है उसकी तो कोई सीमा नहीं है, गणना नहीं की जा सकती है। This is too much.
और बात, गाय किसका प्रतीक है? गाय पुष्टिवर्धन का प्रतीक है। गंगा पवित्रता का प्रतीक है। गाय पुष्टिवर्धन ना केवल इस पंच भौतिक काया की, बल्कि भीतर के हमारे सूक्ष्म अवस्थाओं की, हमारे मन, बुद्धि, चित्त, इनके पुष्टिवर्धन की व्यवस्था गाय करती है, जहां तक किसी और अन्न की पहुंच नहीं है। कोई और अन्न उतनी दूर तक नहीं जा सकता जहां तक गाय और उसके द्वारा उत्पादन होने वाले समस्त पदार्थ मनुष्य के सूक्ष्म शरीर को भी प्रभावित कर जाते हैं। ऐसा ऋषियों की मान्यता थी और धीरे धीरे मैं मानता हूं उसमें पूर्ति होगी। एक बात मैंने और बहुत सुंदर जानी है कि गाय की गर्दन के पीछे जो गुंब होता है, कहते हैं कि उसमें कोई विशिष्ट नाड़ी है। उस विशिष्ट नाड़ी पर सूर्य की रश्मियां जब पड़ती हैं तो सूर्य की रश्मियों के पड़ने के बाद उसमें एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिससे एक बहुत सुंदर तत्व बनता है जिसे कहते हैं ऑर्गेनिक गोल्ड। एक ऑर्गेनिक गोल्ड का उत्पादन होता है, स्वर्ण का उत्पादन होता है, जिसे उन्होंने माना है कि उसके दुग्ध में जो पीलापन है वो उसी का ही एक कारण है। अब पीलापन कहां से आया? ऑर्गेनिक गोल्ड वो उसके गुंब में एक विशिष्ट नाड़ी के द्वारा उत्पन्न किया जाता है। और यह भी कहा जाता है कि गाय, ये संभव तो नहीं है, खैर मेरे ऋषि ने तो किया था, मेरे ऋषि ने तो चौबीस साल किया था, संभव नहीं है, लेकिन कहते हैं कि अगर गाय को आप अन्न खिलाएं, वो अन्न यथावत गोबर में आता है, और उसे आप धो करके पीस के अगर रोटी खाएं तो उस जैसी क्षमता पृथ्वी पर किसी अन्न में नहीं है। हालांकि उसको धार्मिक दृष्टि से कहा जाता है कि अन्न संस्कारित हो गया, संस्कारित तो हो ही गया, उसका पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बदल गया। जिसने जिसने गाय के पेट में चौबीस घंटे बिता लिए वो अन्न तो संस्कारित हो गया, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन ये संभव नहीं है। ठीक है, उतना संभव नहीं है तो कम से कम मुझ जैसे अभागे को दूध तो मिले, वहां तक की पूर्ति तो हम कर पाए, जितना हो सकता है उतना तो हो, वो उतना नहीं कर पाएंगे हम लोग कि हम गाय को अन्न खिलाएं और फिर उसको संस्कारित करें। ये किसी किसी के बस का है और किसी किसी की समझ का है और किसी किसी के एपेटाइट का भी है। बहुत सारे तो इसको सुन करके ही धीरे धीरे दाएं बाएं होना शुरू हो जाते हैं। गाय को खिला करके और अन्न को धो करके कूटना पीसना, वो कहते हैं ना सर दर्द में चंदन लगाना है मुफीद, लेकिन चंदन को घिसना और घिस के लगाना भी तो सर दर्द है। तो बहुत से लोग इसी से भागना शुरू हो जाते हैं जब इस प्रकार की बातें होती हैं। सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात जो गाय के लिए प्रसिद्ध है, जिसे कुछ समय के लिए मैंने भी अनुभव किया है, वो ये है, कहते हैं कि गाय को स्पर्श करने से, जैसे हम लोगों ने नाम दिया गौ सेवा, सेवा वहां तक सीमित नहीं है, गौ सेवा अर्थात गाय को स्पर्श करने से, गाय को स्पर्श करने से बहुत बड़ी कोई क्रिया होती है भीतर, क्या? मानसिक विक्षोभ समाप्त हो जाता है।
मनुष्य को अगर मानसिक विक्षोभ है, जिसे सामान्यतः हम लोग जानते हैं डिसुएजन, डिप्रेशन आदि आदि, अगर गाय को स्पर्श किया जाए, निरंतर किया जाए, तो मानसिक विक्षोभ समाप्त होना शुरू हो जाता है। क्यों? ये गाय की क्षमता है, धारण करती है। क्योंकि गाय का काला कोट नहीं पहनती वो। हम सब जानते हैं काला कोट पहन करके थोड़ी मानसिकता बदल जाती है। हम सब जानते हैं सर्दियां आती हैं तो डार्क कलर के कोट पहनना हम शुरू कर देते हैं ताकि भीतर की गर्मी बाहर ना जाए। और सफेद, सफेद में हम सब जानते हैं, we all know, summers आते ही सफेद कपड़े भी पहनने शुरू होते हैं और धारण भी करते हैं।